तो इफ कंडिशन आज की हमारी टॉपिक है वी वी के तुरू हम कैसे इफ का इस्तमाल करते हैं इसके बारे में हम आपके साथ बात करें यहां पर हमने उस सेल्स की फिगर रखी हुई है अब मालेजिए जो जो यहां पर मुझे इंसेंटीव देना है और इंसेंटीव में जो गेटर देन 50 है वो 500 का इस्तेंटीव देना है सिंबर और कुछ निकर इसलिए इस इस इसको वी गी प्रोगामिंग के थूर करना चाहते है ताकि है इफ को समझ सेंगे चले तो हम बताते हैं यहां इंसार्ट मुदूर्स करते हैं यहां पर देते हैं सब्जेक्ट इस कंडीशन में हम सिंपल यहां डालेंगे कि रेंज यहां भी इस लगाने का तरीका समद देते हैं कि इस रेंज रेंज में हम बोला के 2 तो dot value, a2 dot value is greater than, a2 dot value is greater than 50, then range b2 dot value equal to 5. लेकिन कई जगों पर आपने देखा होगा कि इसको तोड के नीच चलाता है, फिर यहां पर एंड इफ लगाता है, आपने साथ कहीं देखा हो, यह भी हम्यूज करेंगे, लेकिन फिलहाल मेरे पास single condition and single result है, तो तोड के नीच चलाने की ज़रूरत नहीं, अब question यहां पर आता है, तो यह तो run करने पर a2 होगा, तो a3, a4, a5, a6 को भी ले जाना है, तो इसके लिए क्या यूज करेंगे, विकार जी? और फोर फोर लूप, फोर आई इको लूप करेंगे, लेकिन फिर भी तो a2 के लीट कर रहा है, तो यहां क्या करेंगे? आई के साथ i को करेंगे combine, क्या करेंगे? i को, क्यों? क्योंकि i के उपर 2, 3, 4, 5, ऐसे increasing order में value होगा, तो a के करके अपने आपको combine करते चाहिएगा, a2, a3, a4, दोनों combine करेगा चाहिए, चलिए हम आपको करके दिखाते हैं, कैसे होता है, effort करते है, इसमें i क्या है? 2 है, a औ 2 मिलके क्या बन गया? a2, और bn2 मिलके क्या बन गया? b2, तो result आगया 500, फिर इस बार i क्या हो गया? 3 हो गया, आदेखिए, i3 है, a और i, a और 3, a3, b और 3, b3, नहीं है, चल गया उपस, तो इसी तरह से यह पूरा चलता जाएगा, result आपको करेंगा, ठीक है? अब में पास ends है, कि अगर less than 50 है, तो 100 होना चाहिए, right? या 0 होना चाहिए, कुछ भी ऐसा, तो इस case में हम थोड़ी सी अपनी conditions को change करेंगी, पहले तो यहाँ पर हम दो नाम का लिए, if 2 कर देते हैं, और बाकि सब्सेम रहेगा, यहाँ से तोड़के नीच चलाते हैं, और यहाँ पर देते हैं, else, और फिर यहाँ पर तोड़ते हैं, और यहाँ पर करते है, and if, और यहाँ पर 100, ठीक है, clear है? If greater than 50 then 500, otherwise 100, else किसके लिए होता है, otherwise के लिए होता है, ठीक है, condition match होगा, तो यह दिखाएगा, condition match नहीं होगा, तो यह दिखाएगा, हो गया, अब इसमें मैं चाहता हूँ कि color करता, तो मुझे else नहीं चाहिए, मुझे else का जरूरत नहीं है, तो चलो else यहाँ से delete कर देते हैं, हम चाहते हैं कि दो, बनने कि एक condition fulfill होने पर दो चीज़े हो, तो अगर एक result होता है, तो हमने यहाँ पर एक line से लिख देते हैं, अ दूसरा result है, वो लिखना होगा, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि color हो जाए, ठीक है, हम क्या चाहते हैं, कि यहाँ color हो जाए, तो हम dot value के जगा पर क्या डालेंगे, dot interior, interior, dot color, equal to green, तो अब क्या करेगा, value भी डालेगा, और इसको green भी, एक में अट, एक नाम के दो macro नहीं होता है, green भी कर देगा, clear sir, समझ आया, जब आपके पास condition लगाना हो, एक condition एक result है, तो ऐसे एक line में लिखती है, पर आपके पास condition में else हो, मतलग कि, कि ऐसा ना हो, तो ऐसा हो, otherwise में system माला, तो आप इसको इसको लिखेंगे, condition, true part, else, false part, और end if, इसको close कर रहेगा, ठीक है, लेकिन में पास else नहीं है, लेकि कई सब्सक्राइपार्ट है, तो अब यहाँ पे condition, result, पहला result, दूसरा result, ऐसी पीछा चौथा पांच बार, इसमें जितना मर्जी उतना result आप दे सकते हैं, समझें? क्लियर है, हाँ सब्सक्राइब, आप चलिए, क्लिक सब्सक्राइब, तो यहाँ पे, अब इसमार जो है, condition, change हो जा रहा है, condition change, it means, कि हम चाह रहे हैं, कि इसमें, कि अगर, 82, 52, 80 के बीच में होगा, तो 800, otherwise, 0, ठीक है? Otherwise, 0, तो इसके लिए क्या करेंगे condition, चलिए, तो इसके लिए, यहाँ, हम सब्सक्राइब दे आप इस 4 लगाते है, और यहाँ पे, greater than, equal to, और यहाँ देंगे, and, यहाँ देंगे, जब and लगाते हैं, तो variables का इस्तमाल करने, तो बेटर होगा, तो कैसे variable का इस्तमाल करें, तो मैंने यहाँ पे लिखा, कि dim L as a long, यहाँ को भी ले लिजे, और फिर यहाँ हमने, यह चीजी यहाँ डाल रखी हैं, इसको हम L पे डाल, किस पे डाल देंगे? L, कि L equal to era, और यहाँ फिर हम डालेंगे, रिखिए इस तरह से, कि L, L is greater than equal to 50, and L is less than equal to 80, than 800, उसके बाद इसको डिवीट कर जिता हूं मैं? else, else, else में, यहाँ 0 क्योंकि, हम यहाँ पे 0 डालने के जरुक्त नहीं थी, लेकि 0 करना था, ब्लैंक रह जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे हम run करते हैं, यहाँ के साथ हैं, और और का इस्तमाल कब करते हैं, अब चलिए यहाँ, हम G वाले section में आते हैं, यहाँ पे days है, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, इस तरह के date डले हो, ठीक है, अब मुझे यहाँ, यहाँ पे h column में, Saturday Sunday है, तो off, otherwise open, ठीक है, तो क्या करेंगे, same procedure को यहाँ follow करेंगे, लेकिन इस बार and नहीं, और लगेगा, और यहाँ पे long नहीं होगा, यहाँ पे होगा, d as a string, क्योंकि Saturday, Sunday, string है, समझे, d और यहाँ आजाएगा, हमारा g column, यहाँ पे होगा, कि d equal to, Saturday, और, d equal to, Sunday, then, और k sensitive होता है, इसका ध्यान लखेएगा, v के जगे तो, h, यहाँ भी h, यहाँ हो जाएगा, off, यहाँ हो जाएगा, open, ठीक है, अब यहाँ पे problem है, क्योंकि हमने automate नहीं किया, तो इसको automate कर दे, कैसे automate करेंगे, कि range, यह नहीं होगा, यह होगा, यह होगा अब का g, g, 65,000, dot, and, excellence, up, dot, row, अब क्यों हो गया, fully automate, समझ गया है, तो यह थी है हमारी if condition, जिसमें if के साथ and और और के बारे में समझाएगा, अब इस पे कीजिए practice, कल की class में हम आपको इस से आगे के चीज़ों को समझाएगे, जिसमें mister if और and के सारे कई सारे parts जो लगे होते हैं, उनके बारे में बताएगा, कर दो में हमारी अभी हारे जट खबता को और खूँ हो जिस मैं रगे हैं, कि दो अवरें समझ बताएगे क Kantर रखाохखे ह स को कि बारे में स्यों ताफ़ों ले चू है कीर सारे कर बताफ़ों कि झाएवागे हैं, झाल झाल